आपको देखना चाहिए अठारह लैंग्वेज में बिना देखे ये गाना गाती है, कैसे गाती है।
बिल्कुल, बहुत बड़ी बात है।
अठारह लैंग्वेज का प्रोनाउंसिएशन जो अरबिक इसने अभी सुनाया वो पूरे दुनिया की सबसे टफेस्ट लैंग्वेज कही जाती है।
आप सत्रह भाषा में गा लेती हैं।
हाँ, टेन इंडियन और सेवन इंटरनेशनल। Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que recuerdes si no estás conmigo. Despacito.
तो आप देख सकते हैं कि ये अभी देख भी नहीं पाती हैं, लेकिन फिर भी गाने की इनकी रुचि जो है, अभी ये बहुत जगह पे परफॉर्म भी की हैं, अभी यहाँ पे भी इन्होंने अपना गाना गा के सुनाया है।
تملي حبيبي مقتدلة إلهي يا هني يا بنت ولا خوال كلكو يا غني يا حبيبي مقتدلة।
नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं अभिषेक और स्वागत करता हूं फिर से अपनी इस नई वीडियो में। दोस्तों, आप लोग Unbox Bharat देखना शुरू कर चुके हैं और मैं इस वीडियो में आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने वीडियो को शुरू ही कर दिया है तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अमूमन आपने लोगों को सुना होगा कि कोई एक भाषा में या दो भाषा में या तीन भाषा में, ज़्यादा से ज़्यादा लोग चार भाषा में गा सकते हैं, लेकिन हमारे साथ जो एक बच्ची हमारे बगल में खड़ी है और मैं इनका अभी नाम नहीं जानता हूँ, मैं बताऊंगा आपको, फिर इन्हीं से पूछूंगा। तो ये बच्ची जो है वो मतलब कि सत्रह भाषा में गाती हैं, ये बहुत ही बड़ी बात होती है। आइए इनसे जानते हैं कि कैसे ये सत्रह भाषा में गा पाती हैं। और सबसे बड़ी दुख की बात यह है, या फिर आप ये कह सकते हैं कि ये जो है देख नहीं सकती हैं, सही कह रहा हूँ मैं? ये इनकी माँ है। आइए सबसे पहले इनसे बात करते हैं। क्या नाम हुआ मैम?
अ, नमस्ते, मेरा नाम अनामिका हुआ और ये बेटी है मेरी, jayshree नाम है, jayshree Sinha.
जी, बेटी है आपकी, jayshree नाम है। चलिए, jayshree, jayshree Sinha नाम है इनका। और कब से नहीं देख पाती हैं?
ये 2018 में इसको मेनिनजाइटिस हो गया था, दिमागी बुखार।
अच्छा,
उसके बाद से इसके दोनों आंखों की रोशनी चली गई।
मतलब दो हज़ार अठारह से पहले ये बिल्कुल नॉर्मल थी।
हाँ, बिल्कुल नॉर्मल थी।
काफ़ी दुख की बात है कि दो जो बच्ची या कोई बच्चा जो दो हज़ार अठारह तक जो है पूरी दुनिया को देखा हो और उसके बाद अब वो नहीं देख पा रही हो, काफ़ी अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि बहुत ही गलत हुआ है। आइए इनसे बात करते हैं। jayshree Sinha जी, स्वागत है Unbox Bharat पे।
नमस्ते, मेरा नाम jayshree Sinha, thank you.
आप सत्रह भाषा में गा लेती हैं,
हाँ, seventeen, ten international, sorry, ten Indian और सेवन इंटरनेशनल।
टेन इंडियन और सेवन इंटरनेशनल। अच्छा, तो आ, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपने शुरुआत कैसे किया, मतलब कैसे आपको लगा कि आप मतलब शुरू से सिंगर ही बनना चाहती थी? दो हज़ार अठारह से पहले भी आप गाती थी?
अ, गाती थी, मतलब अ, बस ऐसे, मतलब शौक था गाने का, बस ऐसा कुछ था नहीं करियर सेट करना है।
अच्छा,
होटल मैनेजमेंट करना था मुझे, बट आंखों के चलते फिर वो सपना तो पूरा हो नहीं पाया।
हम्म,
बट कुकिंग मैं अभी भी करती हूँ, बट होटल मैनेजमेंट नहीं हो पाया, तो फिर अब सोचा कि अब इसी में बढ़ना है आगे।
इसी में बढ़ना है। तो सत्रह भाषा आपने सीखा कहाँ से गाने के लिए? सबसे पहले एक आध ऐसा कुछ सॉन्ग सुनाइए जो नॉर्मल एक दो लाइन सुनाइए जिससे दर्शकों को लगे कि हाँ आप वाकई में भाषाओं में गाती हैं।
पहले डेस्पासीतो सुना देती हूँ, स्पेनिश।
बिल्कुल।
Sí, sabes que ya llevo rato mirándote, Tebuke largo digo hoy oh ti Quedo mirada y está llamándome Ese camino que yo voy. Tú, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando, voy armando el plan. Solo con besarlo se acelera pulso. Oh, yeah, yeah. Ya me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Y esto quiero amarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Para que recuerdes si no estás conmigo. Despacito. Thank you.
ये गाना हम लोग को आज तक समझ में नहीं आ रहा है, आया है जब से गाना आया है, और ये गा लेती हैं, इससे बड़ा और बात क्या हो सकता है। ये कौन से लैंग्वेज में गाना था?
ये स्पेनिश लैंग्वेज में था।
स्पेनिश लैंग्वेज में था। तो सारा आपने कहाँ से सीखा है लैंग्वेजेस वगैरह? बस गाना ही गा लेती है, बोल भी लेती हैं?
नहीं, बोलते संगीत में तानसेन से पहले कानसेन बनना चाहिए।
अच्छा, मतलब बोलने सुन बोलने पहले सुनने वाला बनना चाहिए।
हाँ, तो लिसनिंग, हाँ हाँ, तो लिसनिंग सबसे इम्पोर्टेंट होता है, उसी से हो जाता है सब।
अच्छा, चलिए, तो आप देख सकते हैं कि ये अभी देख भी नहीं पाती हैं, लेकिन फिर भी गाने की इनकी रुचि जो है, अभी ये बहुत जगह पे परफॉर्म भी की हैं, अभी यहाँ पे भी इन्होंने अपना गाना गा के सुनाया है। आइए कुछ और इनसे सुनते हैं, कुछ ऐसा मतलब हिंदी और नॉर्मल तो गाते ही हैं, कोई ऐसा और कोई इंटरनेशनल एक आध दो लाइन हो जाए।
इंटरनेशनल लैंग्वेजेस में
हम्म बता दीजिएगा कौन सा लैंग्वेज है जो हम लोग को नहीं पता है।
अरबिक, अरबिक गा देती हूँ।
ठीक है,
वो गाना सुना होगा आप लोगों ने, कहो ना कहो ये आँखें बोलती है।
हाँ कहो ना कहो, बिल्कुल।
हाँ, तो उसका अरबिक वर्जन गाती हूँ। तमल्ली हबीबी मक्तदिल इलाही हनी या बिनते वला खवल कुल्ली को यगुनी या हबीबी मक्तदिल तमल्ली हबीबी मक्तदिल इलाही हनी या बिनते वला खवल कुल्ली को यगुनी या हबीबी मक्तदिल तू ही जीने का सहारा है, मेरी मौजों का किनारा है, मेरे लिए जहाँ है तू, तुझे मेरे दिल ने पुकारा है। Thank you.
कहाँ तक पढ़ी लिखी हैं जयश्री जी?
अ, मैं एट्थ स्टैंडर्ड में थी तब मेरा आंखों का रोशनी चला गया था। अभी मैं ग्रेजुएशन कर रही हूँ प्रयाग संगीत समिति से, संगीत में, शास्त्रीय संगीत।
काफ़ी मुश्किल आ रही होगी पढ़ाई करने में।
अ, नहीं, संगीत तो रियाज़ का खेल है, तो रियाज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं होता। मैं बचपन मतलब बचपन से हारमोनियम बजा रही हूँ।
अच्छा, अगर मतलब आपकी आंखों की रोशनी नहीं जाती तो आप कुछ और होटल मैनेजमेंट करती रहती अभी, तो आपका सपना टूट गया, बुरा तो लगता होगा।
हाँ। हाँ, बुरा लगता है कि उसमें करियर नहीं सेट कर पाए, बट कुकिंग है मेरा। अभी मैं, मैं बहुत सारे क्विजीन्स में खाना बनाती हूँ।
खाना बना लेती हैं। और जैसे आगे आप क्या करना चाहती हैं सिंगिंग में, आगे क्या करना चाहती हैं, और आपने अभी कहाँ कहाँ तक क्या किया है, कुछ आपका प्लेटफॉर्म जहाँ पे आप गाना गाती हो, जहाँ गाना आता हो, हमारे दर्शकों को ज़रा बताने की कोशिश कीजिए।
यूट्यूब चैनल है मेरा, वहाँ पे आता है मेरा सॉन्ग singer jayshree।
नाम बताइए चैनल का। Singer jayshree, वहाँ पे आपने कितने गाने गा दिए हैं अभी तक?
अ, मेरा तो चार गाना है जो कि मतलब कि रिकॉर्डेड है एल्बम टाइप, और हाँ, और बाकी सारा नॉर्मल वीडियोस है जो कि मैं डेली अपलोड करती हूँ।
नॉर्मल वीडियो से। अभी भी आपका लगातार जो है मतलब रियाज चलता रहता है।
सिंगिंग करती हैं आपकी लड़की, खुश हैं आप?
हाँ बिल्कुल।
खुश हैं। होटल मैनेजमेंट नहीं कर पाई?
देखिए, जो करियर होता है वो बच्चों पे डिपेंड करता है, बच्चे क्या चाहते हैं।
हम्म।
अगर जज्बा हो तो आदमी कुछ भी कर सकता है। होटल मैनेजमेंट की जहाँ तक बात है, वो अभी भी अगर चाहती तो कर लेती, क्योंकि वो अपने सारे काम खुद करती है। बट जो इसको डिजीज़ हुआ, जो बीमारी हुई, उसके बाद आप रूपी इसको ऐसा हो गया कि कोई भी लैंग्वेज का ये गाना सुनती है, उसको मुश्किल से एक दिन लगता है याद करने में, और सेकेंड डे आपको वो सुना देगी। तो ये जो फॉर्म इसके अंदर मतलब डेवलप हुआ, उसके बाद इसने खुद ही कहा कि नहीं मम्मा मुझे सत्रह अठारह लैंग्वेजेस में गाना आता है। तो मैंने फिर उसको बोला कि फिर तुम इसी में आगे बढ़ो, तुम्हारी मतलब आवाज़ अच्छी है और मेमोरी पावर अच्छी है, बाकी सब कुछ अच्छा है, तो तुम इसी में आगे बढ़ो। तो इसको भी पिछले साल दिल्ली में एक अवार्ड भी मिला है, जो संदीप मारवा जी हैं, जो मारवा स्टूडियो मुंबई में है, उसके ओनर हैं, उन्होंने इसको अवार्ड भी दिया है। वहाँ पे उसने अठारह लैंग्वेज, जो सत्रह अठारह लैंग्वेज उगाती है, वो सारे लैंग्वेज में परफॉर्म किया था दिल्ली में इसने। तो अभी बिहार सरकार की तरफ से बिहार में उतना बहुत ज़्यादा करियर है नहीं।
मतलब सिंगिंग में करियर नहीं है या फिर कहीं भी करियर नहीं है, या फिर बिहार सरकार से कुछ इनको अभी तक वैसा कुछ नहीं मिला है? कुछ नहीं।
नहीं, लगभग पटना के जितने भी चैनल हैं, जितने भी चैनल, सबने इसका इंटरव्यू लिया है, सबने, मतलब एक साल से सिर्फ इसका इंटरव्यू ही चल रहा है, पर इसको मंच अभी तक नहीं मिला है। जी, सबसे ज़्यादा ज़रूरत एक आर्टिस्ट को मंच की होती है। जब वो मंच पे जाता है तभी अपने प्रतिभा को और निखारता है। तो मैंने पहले भी बोला है सारे इंटरव्यू में कि आप इसको मौका दीजिए, बाकी करना ना करना अब इसके ऊपर है। कम से कम एक मौका तो मिलना चाहिए। आपकी बच्ची है, बिहार की बेटी है, आपको देखना चाहिए अठारह लैंग्वेज में बिना देखे ये गाना गाती है, कैसे गाती है।
बिल्कुल, बहुत बड़ी बात है।
अठारह लैंग्वेज का प्रोनाउंसिएशन जो अरबिक इसने अभी सुनाया वो पूरे दुनिया के सबसे टफेस्ट लैंग्वेज कही जाती है, उसमें ये गाना गाती है। तो आप थोड़ा सा देखिए इस प्रतिभा को और थोड़ा सा मौका दीजिए, बस यही गुजारिश है।
मेरी भी यही गुजारिश रहेगी कि इस वीडियो के माध्यम से जो लोग भी देख रहे हैं तो उनको समझने की ज़रूरत है और बिहार सरकार को इस तरह के लोगों को और आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि देखिए जब सत्रह अठारह लैंग्वेज में गा रही हैं, इनको प्लेटफॉर्म नहीं मिलेगा या आगे नहीं बढ़ पाएंगी, तो समझिए कि एक प्रतिभा जो है हमारे सामने ही खत्म हो रही है और कोई बात नहीं है। एक आध कुछ और लैंग्वेज में सुनाइए जो मतलब कि बिहार विहार का लैंग्वेज है उस सब में भी गा लेती हैं।
भोजपुरी में।
जी सुनाइए।
हाँ। कब कोरवे में हमरा रहत रहली, क्षण भ जुदाई ना सहत रहली। अब त हमार बिना देखले सुरतिया, होई जाला कैसे बिहान हो।
जाए चंदा ले आवा खबरिया, कैसन बाड़ी मोर रानी हो। हे चंदा कैसन बाड़ी मोर रानी हो। Thank you.
वाह क्या बात है। मैथिली भी गाती होंगी, जब आप बिहार में हैं तो मैथिली भी गाती होंगी, एक दो लाइन मैथिली का हो जाए।
मैथिली नहीं गाती हूँ, हाँ मगही गा लेती हूँ थोड़ा, हाँ एक बार गाया था मैंने।
ठीक है, मगही का सुनाइए।
जेकर भाग बरियार भारत आवी थी है, इहा के जन्म से इहा के करम पे इतरा बीती है, इतरा बीती है। जेकर भाग बरियार भारत आवी थी है, जेकर भाग भरियार भारत आवी थी है। Thank you.
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद jayshree जी। आप देख सकते हैं कि आ, मेरी आप लोगों से यही रिक्वेस्ट रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास इस वीडियो को पहुंचाइए। और आ, जैसा इनकी माँ बोल भी रही थी कि काफ़ी सारे लोगों ने इनका इंटरव्यू लिया है लेकिन अभी तक इनको मंच नहीं मिला है। तो आप डायरेक्टली किनसे कहना चाहते हैं, आपकी शिकायत किनसे, जैसे मंच नहीं मिला आपको तो किनसे आपको शिकायत है?
नहीं, शिकायत किसी से भी नहीं है, बस मैं गुजारिश करना चाहती हूँ, शिकायत किसी से नहीं है। गुजारिश ये है कि बस प्रतिभा को पहचानिए और उसको सजने संवरने निखरने का मौका दीजिए। तो मैं सभी पत्रकार बंधुओं जो भी हैं जिन्होंने इंटरव्यू लिया सबको बोलना चाहती हूँ कि थोड़ा मंच कर, ऐसा नहीं कि उन्होंने प्रयास नहीं किया, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने बहुत सारा प्रयास किया, उसकी वजह से ये बहुत इसका वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है। पर वायरल होना बहुत बड़ी बात नहीं है, मंच मिलना कलाकार के लिए बहुत बड़ी बात है।
ऐसे भी कहा जाता है कि कलाकार मंच के ही भूखे होते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से भी बहुत सारा कार्यक्रम होता है जिसमें कि कहा जाता है कि आप मतलब अगर पेड बुला सकते हैं, बहुत सारा गवर्नमेंट की तरफ से प्रोग्राम होता है, वहाँ भी बुलाया जा सकता है। तो आखिरी शब्दों में आप लोगों से यही कहना चाहूँगा कि इन जैसे प्रतिभा को सराहने की ज़रूरत है और निखारने की ज़रूरत है, इनको मंच देने की ज़रूरत है। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। और बाकी बिहार सरकार से भी मेरा यही निवेदन रहेगा कि ऐसे प्रतिभा को ख़त्म न होने दिया जाए, ऐसा ना हो कि इनका मनोबल टूट जाए और ये फिर जो सत्रह भाषा में गाती हैं वो सब अपना ख़त्म कर दें। मिलता हूँ एक नई वीडियो में दोस्तों। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए। लगातार मैं आपको इस तरह की प्रतिभा से मिलवाते रहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।